So, Hello and Welcome to Quick Issady Online. Quick Issady Online में आपका एक बार फिर से स्वागत है. मित्रों Current Affairs के Trending Topic सीरीज में आज की इस वीडियो में हम लोग डिसकस करेंगे वस 2022 में भारत में पहली बार घटी-घटनाओं के बारे में. तो जो भी मित्र किसी भी एक दिवसी परिक्षा की तैरी से जुड़े हुए हैं उन सब के लिए ये Class काफे Important और Useful होगी. बिल्कुल Quick and Smart तरीके से अधिक स्याधिक Information प्रोइड करने की पूरी कोसिस की जाएगी. तो मैं highly recommend करता हूँ, आप वीडियो में लाश तक बने रहें. तो चलिए वीडियो की फटा-फट से शुरुआत करते हैं. बारत में पहली बार कौन क्या कहां, छोटी-बड़ी जैसी, छोटा-बड़ा जैसी सभी घटनाओं के बारे में जानेंगे. तो पहला कोश्चन है, हाल ही में किस के अंदरी अर्ध-जैनिक बल द्वारा पहली बार दो महिला अधिकारियों को IG नुक किया गया है. इसका सही उत्तर हो जाएगा, CRPF के द्वारा, ठीक है ना? CRPF के द्वारा दो पहली बार, दो महिला अधिकारियों को IG के रूप में नुक किया गया है, और ऐसा पहली बार हुआ है. दो महिलाओं का नाम है, एनी अबराम, ये Rapid Action Task Force की पहली IG बनी है, और सीमा धुंडिया ये दूसरी बेखती है, बिहार सेक्टर की ये पहली IG बन गई है, ठीक है ना? बात करेंदी CRPF की, तो CRPF यानी Central Reserve Police Force, इसके स्थावना वर्स 1949 में की गई थी, हेड़कॉर्टर नहीं दिल्ली में है, और SL 1000 अभी हलहे में इसके नए महाने देशक बने हैं, ये भारत का सबसे बड़ा अर्थ सानिक बल है, ठीक है, और जद ही ITBP के भी, ITBP यानी इंडो तिबितन Border Police Force, इसके भी महाने देशक हैं, वो अनिस द्याल सिंग को अभी जद्ध ही ने उट किया गया है, ठीक है ना, नेक्ट कोश्चन, देश का सबसे बड़ा भूल भूलेया पार्क का उद्गाटन पिया मोदी ने किस राज़े में किया, तो इसका सही उतर हो जाएग ये मियावा की जंगल क्या है, तो देखें, ये जापान के एक परसिद्ध वनसवत सास्त्री थे, और वो जंगल मियावा की पधती पर लगाया गया है, मियावा की पधती क्या है, ये इनका मानना था कि इस मियावा की पधती की माद्यम से अगर पधे लगाया जाएं, तो आप जान लेते हैं थोड़ा सा गुजरात की बारे में, चुकि यहां पर गुजरात की राजधानी है गांधीनगर, और इसी गांधीनगर में PM मोधी की द्वारा, डिजिटल इंडिया सप्ता की सुरुआत की गई है, और गांधीनगर में रेलवे द्वारा, भारती रेलवे के बीच, भारत की तीसरी वंदे भारत एक्परेस ट्रेन के सुरुआत की गई है, और टकर रोधी प्रनाली कवच से लैस ये पहली ट्रेन होगी, ठीक है न, और मुख्य मंतरी यहां के भुपेंदर भाई पटेले, आचारे देवरत यहां के राजेपाल, और गुजरात अरविंद कुमार, ठीक है न, और गुजरात हाई कोट जो है, वो डिजिटल घड़ी लागू करने वाला, यह पहला हाई कोट बन गया है, ठीक है, तो मितर चैनल पर यह दिया आपके पहली विजिट है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकान जरूर प्रेस कर दीजिएगा, मैं पूरी उम्मीद रखता हूँ, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपकी हल्प जरूर कर पाऊंगा, और आपके सपोर्ट और अप्रिसेशन के हमें साथ जरूर रह थे, तो आप वीडियो को लाइक और भी जरूर कीजिए, और आपके जो भी अप्रिसेशन इन सजेशन है, कमेंट बॉक्स में साधर आमांतरी थे, आप अपनी राय वहाँ जरूर ब्यक्त करें, वीडियो के पीडियो के लिए टेलिग्राम के अप्लिकेशन में आप वहाँ के सर्च बॉक्स में तुरंत क्विक इशडिय ओनलाइन टैप करके और वीडियो के पीडि दानी है, इटा नगर, ठीके न, और मुख्य मंतरी यहां बीडि मिस्र है, पेमा खंडू है, और राजिपाल बीडि मिस्र है, जिनको अभी हाले में मेघाले का अभी अतरिक्त प्रभार दिया गया है, और जो अरुणाचर प्रदेश है, इसका जो हाई कोट का अधिकार छे देता हूं आपको, हाले में यहां पर डोनी पोलो एयरपोर्ट चर्चे में आया था, यह मेघा, स्वरी, अरुणाचर प्रदेश का, कि राज दिकाई यह तीसरा एयरपोर्ट होगा, डोनी पोलो का, वहां की जन जाती बासा में अर्थ हैक्रमसा, शोरी एवं चंद्रमा, ठीक है, और मुख्यमंत्री क्रिशी यह बागवानी योजना यहां चर्चे में आई थी, और मेडिसीन फ्रामदेश काई भी यहां एक योजना अभी जद्ध ही लॉंच की गई है, ठीक है ना, और और क्या का सकते हैं, और रुणाचर प्रदेश में एक कि बितु मिलेटरी गेरीशन का नाम भारत के पहले सीडियस, जनरल विपिन रावत जी के नाम पर रखने की भोशना की गई है, बार बार रुणाचर प्रदेश भूल जा रहा है मुझे, ऐसा क्यों हो रहा है, रुणाचर प्रदेश भारत का सबसे पूर्वी जिला है, पूर्वी राज है, आ और किसी छोटी वीडियो में बिस्तार से जरूर पढ़ेंगे, और बहुत जल्दी हम लोग एक करेंट अफेर्स की वीकली सीरीज दे के आ रहे हैं, सबता हमें एक बार, मतलब दने कस्तर पर जो घटनाय घट रही हैं, उसके बारे में जरूर चाचा करेंगे, तो आप उस स सफल बनाने, ऐसा मैं रिकमेंट करता हूँ आपसे, चलिए नेक्स कोश्चन, सियम योगी द्वरा उत्तर भारत का पहला डेटा सेंटर का उत्गाटन कहां किया गया है, इसका सही उत्वर हो जाएगा, ग्रेटर नोड़ा उत्तर प्रदेश में, पांच हजार क्रोल रूप जेवर एरपोर्ट, टाटा ग्रुप्स के द्वरा यहीं बनाया जा रहा है, ठीक है, और बात करें दिए उत्तर प्रदेश की, उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनवू, जो गोमती नदी की किनारे बसी हुई है, मुख्यमंत्री, सियम योगी है, और राजजपाल आन केजी एम्यू यूनिवर्सिटी में स्थापित की गई है, यह पैथोजयों रिडेक्शन का नाम आप थोड़ा साजीव लग रहा होगा, यह खून की जाच समंधी एक मर्शीन है, ठीक है, उत्तर प्रतेश की योजनाओं की बात करें, तो पंच्याम्रितम योजना यहां ब हैला बाइन की योजना की शुरुवात भी यहां पर की गई थी, ठीक है, और अभियुदय कोचिंग की शुरुवात प्रतियों की छात्रों को मुफ्त सिख्छा के तोर पर यहां पर किया गया है, और ओडी ओपी योजना आप सुनें यहोंगे, इसकी जलधी अबेस्जर के तोर पर कांगना रनाउत को न्यूक किया गया है, ठीक है, और जो उत्तर प्रतियस का प्रियाग राज है, इफको द्वारा जो लिक्विड यूरिया है, उसका दूसरा प्लांट यहीं पर फूलपूर, प्रियाग राज में एक लोकल जगा का नाम है, वहीं पर अस्थापि नेक्स्ट, भारत का पहला नेट जीरो एनरजी कम्यूनिटी गाउं कौन बन गया है, तो देखिए, में साना जीला गुजरात में है, वहीं पर मोढ़ेरा गाउं है, यहीं इसका सही उतर हो जाएगा, ठीक है, जिसको सूर्य गाउं के नाम से भी जानते हैं, यहां पर 24 इंटू 7 सोलर एनरजी से संचालित यह गाउं बन गया है, हलांकि MP में बैतूल जीले का बाचा गाउं भी भारत का पहला सोर उर्जा से संचालित गाउं था, लेकिन वहां पर 24 इंटू 7 के सुविदा नहीं थी, ठीक है, तो चर्चे में गाउं की बात कर लेते हैं, तो भ ठीक है, जम्मू कस्मीर में ही भारत का पहला दूद गाउं स्थापित क्या गया है, जेरी हमलेट, ठीक है न, और, और क्या कहा सकते हैं, देखें कुछ जिले हैं, जो चर्चे में आये थे, ऐसे बिसेस जिले, तो उनको मैंने एक कोशन आगे में सेट कर रखा है, जिला की चर्चाव हम लोग वहां कर लेंगे, ठीक है, नेक्स कोशन, हिंडाल को दौरा विक्सित भारत की पहली एल्मॉनियम, फ्रेट रेक ट्रेन का उद्गाटन कहां किया गया, इसका सही उतर हो जाएगा, भवनोसर उडिशा में, ये एल्मॉनियम दौरा विक्सित एक परकार क स्वदेशित तवर पर माल गाड़ी होगी, जिसका विकास हिंडाल को दौरा किया गया है, ठीक है ना, अब बात करें दिए हिंडाल को की तो इसकी स्थापनों पर सुनियम ठाउन में की गई थी, और मुबई महाराष्ट में इसका हेड़क्वाटर है, कुमार मंगलम बिड अडिशा की, देखिए भूनेस्वर भारत की पहले स्मार्ट सिटी है, वहीं भारत की सौवी स्मार्ट सिटी, यह मेगाले की राधानी शिलॉंग है, ठीक है ना, और इसी भूनेस्वर में, क्या कह सकते हैं, चाता योजना अभी चर्चे में आए थी, उडिशा से, ठीक है और उडिशा के स्रीयम ने अभी हाले में, जन जातियों का अभी सुकोस जारी किया है, अलीवा पहल की सुरुवात, यहीं की गए थी, ठीक है, और गुप बंधु योजना, यह उडिशा की पत्रकारों के वीमा कवर के लिए, स्वास्त वीमा कवर के लिए, चर्चे में मुख्यमंत्री कौन है, तो नविन पटनागया के मुख्यमंत्री है, गड़िसी लाल उडिशा के राजयपाल, और इस मुर्ली धर यहां की उचन्याले के मुख्यनादीश है, जो कटक में इस्तित यहां का है, हाई कोर्ट है, ठीक है, नेक्स्ट, भारत का पहला कोचिंग ह हब कहां बना जाएगा, तो यह सही उतर हो जाएगा, जैपूर प्रतापनगर राजस्थान में, ठीक है, लगवख सत्तर हजार, मतलब बिद्यार्थियों के आवास की यह बेवस्ता है, जिसे कोचिंग हब के नाम से जाना जाएगा, ठीक है, अब बात करें जैपूर की, त सुर्वाद भी जैपूर में ही की गई है, बात करें दी राजस्थान की तो राजधानी यहां की जैपूर अभी बताया मैंने, मुख्य मंत्री यहां के अर्शोक गैलोत, और कर्राज मिस्र राजस्थान के राजय पाल है, और संभाजी सिवाजी सिंदे, यहां के हाई कोड को मुखिने थे छे हैं ठिका नब राजैस्स्थान यसे संबंधित दो बाते में बता देता हूं पर या इनरी शूचका अभी जब देन जारी किया टा पहला श्थान राजस्थान का ही था और राज़स्थान के आज्मेर में शूफी सबसे बढ़ा होगा इसको launch किया था ठीक न Almost है कि ऑ यह पिझोंकि सबसे बड़ा सफारी पार कहा सोफित श्था है तो गुरुग्राम हर्याना है ठीक ना अब बात करें गुरुग्राम परस्थाइं oh थोड़ी सी गुरुग्राम की बात करें तो देखिए गुरुग्राम आया दिन हमेशा चर्चेंग बना रहता है क्योंकि हर्याना के बहुत ही चर्चित सहर है गुरुग्राम में जल्द ही कुछ छिए ही प्रस्थाविक क्या और बात करें तो भारत का पहला गर्यापंश ने यहीं परस्थावड केगए मुचया चंडीगण Cirigy तो पबलीख सिंडेक्स के सुरुवात हर्याना गवर्मेंट के द्वार रखी गई थी ओडी ओभी योजना उत्तर प्रतेस के संब्द में ओडी ओपी योजना मैंने बताया था और यहां क्या बता रहा हूं ओडी ओभी योजना वहां पर पीफ़र स्वरी ओडी ओभी नहेंगा देखे यहां पर ओभी ओपी होगा वहां ओडी ओडी ओपी अप़ी है तो उत्तर प्रतेसिंस के दीफाटेस्रिक्ट था अऔर यहां पर बीफाप गुलॉक हो हो जाएगा जाएगा जिकए कि याद रखेगा next भारत का पहला हीमसखलन निगरानि रडर क स्थाबना कहां की गई है तो शिक्किम में ठीक है मातर तीन सेकेंड में यह हिमस्खलन की जानकारी का पता कर सकेगा ठीक है अब बात करें देश कि तो यह भारत का एक पहाड़ी राज है ठीक है सिक्किम की लोकेशन कुछ ऐसे है तीन देशों के सिमाओं से घिरा हुआ यह भारत का राज है हलांकि एक ऐसा राज और उर्णजर प्रतेश भी है तीन देशों के दिबात करें तो इधर से नेपाल भूटान और उपर से चीन हो जाएगा ठीक है राज़ानी गंग टोक और इसी गंग टोक में केंद्री ग्रीह मत्री अमिसाजी के द्वारा सर्दार पटेल जी की एक प्रतिमा का जद्धी अनावरान किया गया है और राष्ट्रपती द्रवपती मुर्मू दो दिन के दवरे पर अभी जल्द ही शिक्किम पहुंची है और शिक्किम में एक प्रसी दित्योहार है या महुत्सों कर सकते हैं लुसांग फेस्टिवल याद रखेगा भारत की सबसे उंची जील अठारा हजार फिट के उंचा भारत में सोलर फर्म उस्थाफित करने वाली पहले एकमर्स कंपनी कौन बन गई है तो बात करें थी अमेजन की तो इसके स्थापना वर्स 1994 में की गई थी हेड़कॉर्टर नियुवर्क अमेरिका में है और इसके संस्थापक थे जेफ बेजोस हलांकि इसके वरत्मान में MD CEO NDAJC को बनाए गया है ठीकी ना अपरेशन ब्लू ओरीजिन जेफ बेजोस का एक अंतरिक्ष मिशन था याद रखेगा यहां पर चुकी एक कॉमर्स कंपनी की बात हो रही है तो देखे एक छोटी कंपनी के बारे में मैं बता रहा हूं हलांकि कंपनी छोटी नहीं यह मतलब घटना थोड़ी पुराने हो सकती है जो डाबर इंडिया है न वह भारत की पहली सिंगल यूज प्लास्टिक को बैंड करने वाली पहली कंपनी बन गई है तो आप यहां से इसको रिलेट करके याद रखेगा किसी राज याथ हो यूटी में देश का पहला वर्चुल स्कू लालिया जा सकेगा तो भारत की राजधानी दिली है और दिली में मुख्यमंतर अरविंट के के जिवाज है और दिली के जद ही पनाया गया थैँ व्हके सक सेना नहां सरकर्कार की प्रमुख रंश के बात करें तो यहां पर अभी जल्द ही एंटी डस्क एंटी डस्ट अभियान के शुरुआत की गई है आप देख रहे हैं कि आए दिन दिल्ली में जो प्रदूशन है वहां पर बड़ी अस्तर पर बढ़ रहा है और यहां पर इसी के कारण लॉकडाउन जैसे इस्तिती बनने जा रही है ठीक है ना इसी दिल्ली में भारत का प्रदा दर्शन पार्क के स्थापित किया घया था ग्रीह मंत्री अमैसाजी के दोरा ठीक है ठीक है दर्शन पार्क यह ऐसा होगा जो भारत के जो भी चर्चित-परेटन अस्थल है उनका एक प्रतिरूब वहां पर बना जा जाएगा आप दिल्ली के दर्शन पार्क में पहुंच कर यह देख सकेंगे कि ताजमाल कैसा है ठीक है ना और रेड़ लाइट आन गाड़ी आफ अभ्याने हां बहुत जद्धी चर्चे में थी दिल्ली में ठीक है तो नेक्स्ट क्वेश्चन वीडियो थोड़ी लंबी हो रही है तो मैं जल्दी से और थोड़ी सी आगे बढ़ने की कोशिस करता हूँ उत्तर प्रदेश के किस सहर को एस सी ओ की पहली परेटन एम संस्कृतिरी राइधानी के रूप में नामित किया गया है तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वारानसी ठीक है बात करने दी वारानसी की तो देखिए जो संगाई कॉपरेशन आर्गनाईजेशन बात करने दी संगठन का वस्तों में स्थापना 1996 में किया गया था 2001 में ठीका पुनर नामकरण किया गया ठीक है और इसका है बीजिंग चीन में और ब्लादमिर नोरो इसके अध्यक्ष है ठीक ना वर्स 2017 में भारत और पाकिस्तान को एक साथ इसमें सदस्था मिले थी और एस्यों की 22 वी बैठक अभी जल्दी उजब्यकिस्तान की राज़ानी समरकंद में आयोजित की गई थी बात हो रहे हैं यहां वारांसी की तो वारांसी दो तिन बाते मैं याद कर लेता हूं गाटों का सहर वारांसी को बोला जाता है और मंदिरों का सहर भी इसी को बोला जाता है ठीक है ना रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर काउद गाटन पियम मोदी द्वारा जल्दी यहां पर किया गया था और कासी भी सुनात कारेडोर काउद गाटन भी पियम मोदी नहीं कि किया गया था ठीक है ना भारती राजे जिसने खेदी में ब्लॉक्चेन तक्निकी पेस किया है तो यह राजे हो जाएगा 36 गड़ ठीक है ना कृष्टी के छेत्र में क्रांतिकारी बदलाव लाना इसका मुख्य उदेश से होगा याद रखेगा ब्लॉक्चेन टेक्निक है यह तक्निकी है 36 गड़ के द्वरा लांच किया गया है ठीक है ना बात करेंदी 36 गड़ की तो इसकी राजधानी है रायपूर मुख्यमंत्री अनुस्विया हुई के हैं और सुरी देखे यहां मिस्टेक हो रहा है मुख्यमंत्री यहां पर भूपेस बगयल है राजिपाल मुख्यमंत्री धन्मंत्री जनरिक इस्टोरी यहां चर्चे में आए थी किस बैंक द्वारा कोजी कोट के रल में पहली महिला साखा के सुरुवात की गई है तो इसका सही उतर हो जाएगा HDFC बैंक ठेक है यह पूरी तरह से इस बैंक की जो यह साखा है मैं मतलब पूरी तरह से जितने भी करमचारी होंगी वो सारी की सारी महिला होंगी ठेक है और इसी ब्रांच की सुरुवात HDFC द्वारा पहली बार की गई है अब बात हो रहे हैं पूर्ता महिला से संचालन की तो देखिए दो बाते मैं बताता हूं यह जो केरल में ही जा लेजिए जो कोजी कोट है ना भारत का पहला वूमन ट्रेट सेंटर यह यह स्थापित किया गया है यह वहां पर एक रेल्वे स्टीशन है और राजस्थान के गांधे नगा रेला स्टीशन में भारत का पहला ऐसा रेल बहले स्टेशन होगा जहां पर फूनत जो कर्मचारी है वहां पर भी भी लाए हैं इन बातों को याद रखेंगा बात करने दी एच्टी एपसी बैंक की तो इसके स्थाबना उनिश्ट च्वराबर में की गई थी हेड़कॉडर मुंबई महराष्ट्र में है और श्राशी धर जगदीशन इसके वर्तमान मुव बंद रखो अभ्यान बहुत जल्द ही इसी स्रेणी में मतलब हर घर जल का प्रमान जल्द ही गुजरात को भी दिया गया है ठीक नब लेकिन पहला राज SARAH की बात करें तो गोवा हो जाएगा वह हैं पहले जİले की बात करें तो यह MP में एक बुर्हान पुट जिला है वह इस मामले में पहले जिले के तोर पर आया था बात करें थी गवा की तो गवा की राधानी है पंडजी दोखी मांडवी नदी की किनारे बसी भी है ठीक है और गोवा के वर्तमान मुख्य मांतरि हैं प्रमोत सावंत राजपाल पी एस स्रीधरन पिल लई और गोवा का जो उच न्याले का जो अधिकार चेतर है वो मुंबई उच न्याले के ताथ आता है तो दिपांकर दता यहां के मुख likely 800 61 में. गवा को आजाथ करा लिया गया था. गवा के चेर्चे की बात करें तो है यहां पर भारत का पहला अल्कोहल मुजियम स्थापित किया गया है और हलांकि ए निम्यच पुरानी है बालू टिबबा पार के हैं पर अस्थापित किया गया था गोवा में ठीक है फैनी सराब को जी आई टाइक दिया जा चुका है गोवा के नेक्स्ट भारत की पहले i double decker वातान फुलित बस काउध घर के गया तो मुंबई महराष्ट में कि मुपरेटिव द्वारा यह सुराथ की गई है नितिम घटकरी जी द्वारा इसमें हरी जंडे दिगे थी वहलांकि महराथ रही भारत का पहला भारत का सकतें लंबा का सकते हैं चैंस कि लंबा डेकर फ्लाइवर के का लौँड का लौंच भी की शुराथ भी यहीं पर की जाता है इसको मुंबई भारत की आर्थिक राइधानी के नाम से भी जाना जाता है ठीक है मुख्यमंतरी यहां पर एकनाथ सिंद्धे हो जाएंगे और राजिपाल भीश्व भूसान अनिचंदन ठीक है और महाराश्च उचन्याले जो की जाना जाता है बंबई उचन्याले क महाराश्च उचन्याले करने के लिए सुप्रीम कोट में अपील दायर के गई थी लेकिन सुप्रीम कोट ने इसको खारिज कर दिया है खारे पानी से जलने वाली भारत की पहली लाल्टेन का उद्गाटन महाराश्च महीं किया गया है नाम है उसका रोशनी याद रखीगा जेल प्रेटन के शुविधया देरेसा वाला ये भारत का पहला राज्य बन जाएगा और महराष्ट में भारत की पहली Underwater Tunnel का उदगाटन किया जा रहा है ठीक है नब नेक्स्ट भारती रेलवे द्वारा सबसे लंबी माल गाड़ी का सफल परेक्षन किया गया उसका नाम क्या है इसका नाम है सूपर बासुकी ठीक है एक सो पांच नहीं यार यहां सिर्फ पांच हो को मैं भी बोल रहा है एक सो पांच इंजन कैसे हो सकते हैं ठीक है और लगभग 96,000 टन कोईला लेकर यह परेक्षन सुरू किया गया था कूरबा 36 गड़ से लेकर और नागबूर के बीच इसका सभल परेक्षन किया गया ठीक है ना यहां पर कुछ रेलवे से संब्देट हम लोग फैक्ट्स को रिलेट कर लेते हैं देखे रेलवे का इतियास कुछ भारत में ऐसा है 1800 तिरुपन का वो समय था और लाड डलोवजी का सासनकाल था जब भारत में पहली बार ट्रेन चलाए गया थी 34 किलोमेटर दूरी तक की यह ट्रेन चली थी मुबई से थाने के बीच बिस्व में पहली बार ट्रेन ब्रिटेन में चलाए गया थी 1824 पचीस में ठीक है और भारती रेलवे का नेशनलाजेशन 1905 में किया गया था और भारत का पहला रेल संग रहले यह स्थापित किया जा रहा है कहां स्थापित किया गया था दिल्ली में 1977 में 1977 में या 75 में थोड़ा सा मतलब किलीरेंस नहीं है आप थोड़ा जरूर देख लीजेगा इसको एक बार ठीक है और वर्तमान में रेलवे मंत्री है अश्वानी बैशनों और वर्तमान में जो रेलवे चेयर मैन है वो है वी के त्रिपाठी नेक्स्ट किस आई आई टी के सुद्गारताओं ने भारत में पहली बार क्रित्रीम कार्णिया का 3D प्रिंट प्राप्त किया है तो आई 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 टी हैधराबाद के दारा ठीक है और खरगोश की आँख में इसका सफल प्रतेरपन का प्रेक्शन भी किया जा चुका है ठी आई यदि कोर्णिया की तो यह आँक का एक प्रता होता है ये और कर्निया पर आख में प्रतिबिम बनता है तो इसको एकदम मesis सही माना जाता है मुअ कशनिया के आगया थौकरणिया पीछे बनने पर जो प्रत्वियम कार्णिया के आगया तो पीछे बन जाता है तो यहीं पर हमें द्रिश्टी दोस हो जाता है निकट द्रिश्टी दोस और दूर द्रिश्टी दोस आपने सुना होगा यह जो कार्निया है जब हम किसी को यह कोशोचन मुझे अच्छा लगा इसलिए मैंने एड कर लिया बस आप इसको याद रखे गें नाम हैं का रूपल चाहदरी भारत का पहला हिमालेयन मसाला उध्यान कहाँ स्थाफित कاجगे तो रानी खेत उतराखंड में ठीक है? हिमाले के छेत्र को जो है मसाला है तो लोगपणी बनाना इसका मुख्यों देस्से है बात हो रही है यहां पर उतराखंड की तो देखिए उतराखंड में ना क्या कर सकते हैं उत्राखंड कोई घटना हमें याद आ नहीं रही है उत्राखंड में अभी जल्द ही उत्राखंड भ्रस्टाचेर मुक्त मोबाइल अप्लिकेशन लॉंच किया गया था 1064 इसका जो फ्री हेल्प लाइन नमबर है उसको लॉंच किया गया था ठीक ना नेक्स्ट अंडर 16 वर्ग की पहली खेलो इंडिया महिला होकी लीग का आयोजन कहां किया जाएगा नई दिल्ली में ठीक है और इसका आयोजन मेजर ध्यान चंद स्टेडियम में किया जाएगा देश बर से कुल सूरा टीमें अपस्तित होंगी और पहले चनले में लगवग 56 म पहरी बार महिला आयपियर के शुरुवात भी अभी गोशना की गए थी की जाएगी ठीक है ना नेक्स वोचन किस हवाई अड़े को भारत के पहले कार्बन न्यूट्रल हवाई अड़े के रूप में गोशिक किया गया है तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ले ठीक है न यह भारत का पहला कार्बन न्यूट्रल हवाई अड़े होगा ठीक है यहां पर चुकि हवाई अड़े की बात हो रही है तो देखिए सोर उड़जा सहसंचाले बिस्व का पहला एयरपोर्ट यह कुछ एयरपोर्ट बन गया है और इंदिर्या गांधी जो दिल्ली एयरपोर यह को कोशित किया गया है ठीक है और सिंगल यूजड प्लास्टिक को बैंट करने वह भारत का पहला एयरपोर्ट यह को दिल्ली बन गया है ठीक है देश का 29 वा अंतर राश्री एरपोर्ट जल्द ही अब यह मोदी के द्वारा उत्तर प्रिश के कुशिनगर में अस्थापित किया गया था उद्घाटन किया गया था इसा बोला जा सकता है ठीक है और भारत का पहला नाइट स्काई सेंचुरी का राख हुए हालां कि गधों के लिए सबसे जो जंगली गधे हैं वो चर्चित जगह गुज्राइट का जो कच्छ का जो छेदर है वो काफी चर्च में आता है ठीक है नेक्स्ट बाहरी अंतरिक्ष में फिल्म करने वाले पहले हॉलिवूड अबनेता कौन बन गये हैं तो इ कि शूटिंग करने वाला यह पहला देश बन गया है ठीक है और फिल्म का नाम था दा चैलेंज ठीक है किस राष्टर यह पार्क में दुनिया का पहला चीता पुनरवास परियुजना लॉंच की गई है तो इसका सही उत्तर हो जागा कुनो नेशनल पार्क एमपी ठीक है द चीता टास्क फोर्स का भी गठन किया गया था इन्हीं आज चीतों की देख रहें के लिए ठीक है इन चीज़ों को याद रखेगा बात करेंदी नेशनल पार्क की तो मद्यपर्देश जो है वह भारत में सबसे ज्यादा नेशनल पार्क वाला राज यही है ठीक है बांदा स्थापित किया गया है त्याद रखेगा गुजरात की भूज में स्थापित किया गया 2001 में 26 जनौली के दिन यहां पर एक भुकम की बहुत बड़ी घटना घटी थी भारी संख्या में जैनमाल की हानी हुई तो इसमें बहुत बड़े अस्तर पर जो लोग मारे गए इन्ही को स्मारक मतलब स्मरण करने के लिए इसमारक स्थापित किया गया है इसमरिति बन याद रखेगा जगा भूज गुजरात में ठीक है गधों के लिए भारत का पहला संख्यंट पार्क कहां स्थापित किया गया है यह बात अभी मैंने जेस्ट बता दिया तो इसको छोड़क नेक्स्ट आगे कर चलते हैं भारत का पहला वायुसेना विरासत के अंदर के स्थापना कहां की गई है इसका सही उतर हो जाएगा चंडिगड ठीक है न चंडिगड को भारत का गुलाब सहर के नाम से बोला जाता है बात यहां पर थोड़ी सी वायुसेना की कर लेते हैं 1932 म भारती वायुसेना के स्थापना की गई थी टॉच देश्काई विद ग्लोरी इसका जो मोटू है वो है ठीक है तो मित्रों यह थी हम लोगों की चर्चा भारत में पहली बार से जुड़ी गट्णाओं के बारे में 2022 की उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छी लगी ह लास्ट में आपसे एक क्वेशन पुछ लेता हूं भारत का पहला आयूस विष्ट भी डैले कहां अस्थापित के जाएगा इसका सही उतर हो जाएगा तो आपको बताना है ठीक है न यह आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा या इसके आप्षांस है और कमेंट बॉक्स में आप अपने उत्तर विस्तार से लिखिएगा तो आज की इस वीडियो में इतना ही आपका धन्यवाद